नमस्कार स्वागते आप सभी कहां इंडिया टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पुजा शर्मा आज का हमारा बेहदी खास टॉपिक है आज दरसल हम बात करेंगे कि अपने घुटनों के दर्द से हम कैसे छुटकारा पा सके चाहे बूडे बुजर्ग हों या जवान हों या फिर छोटे बच्चे क्यों ना हों आज कल सब को घुटनों में दर्द होने लगा है मौसम में जो बदलाव आ रहा है उसकी वजह से भी घुटनों में दर्द काफी जादा बढ़ जाता है कभी कभी कोई कोई तो अपने गुटनों में तेल मालिश करवा कर गुटनों के दर्द से चुटकारा पा लेता है कुछ लोग चलते फिरते योग करते हुए चुटकारा पाते हैं लेकिन अगर आप हर दिन योग करेंगे तो आपको घुटनों में दर्द ही नहीं होगा तो क्यों हम उस तक पहुंचें कि जब हमारे घुटनों में दर्द हो जब हमारे शरीर में कुछ बीडा हो और आप वो योगासन हर दिन कीजिए, अगर आपके घुट्नों में दर्द होता है, धीरे धीरे उसके शुरुआत करिए, तो आपके घुट्नों में दर्द नहीं होगा, जैसे कि हम जानते हैं, लोगों को घुमना फिरना काफी जादा पसंद है, और ये मौसम भी ऐसा है, अ जल्दी, घुट्नों में दर्द हो जाता है, और उस वोजे से आप ट्रेवल नहीं कर पा रहे हैं, तो डेली योग कीजिए, आप अच्छे ट्रेवलर भी बन सकते हैं, तो चलिए, अब बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं, घुट्नों के दर्द से निजात पाने के ल कि इसके साथ साथ आपका कंसेंटरेशन लेवल बढ़ता है, और जब आप इस पोस में बैठेंगे, तो आप अच्छा-च्छा सोच भी सकते हैं, आपकी सोच का एक अलग लेवल हो सकता है, लेकिन उस समय आपको इस सोचना है पॉजिटिव, नेगिटिव थिंकिंग की तर इस तरीके से खोलना है, और अपने हिप्स को ग्राउंड से टच रखना है, मैट से टच रखना है, ऐसे, ऐसे बैठने के बाद, क्योंकि हमेशा राइट साइड से आसन की शुरुवात करनी चाहिए, तो अपने राइट लेग को आप ओपन कर लीजिए, और ऐसे रखना है, ऐसे, मैं आपको एक बार इस तरीके से दिखा देते हूँ, आपको अपने लेग को अपने घुटने मोडे हुए हैं, एक घुटना मोड कर अपने इस लेग को ऐसे रखना है, ठीके, तो वजरासन में बैठ कर, इस तरीके से आपका पोज होगा, उसके बाद आपका एंकल य नहां पर होगी, और यहां पर हाथ होना चाहिए, और आप बिल्कुल रिलाक्स होकर, क्योंकि आपका ये पैर ऐसे और हिप्स ग्राउन पर होने चाहिए, बिल्कुल आप रिलाक्स बैठे हैं, उसके बाद हाथ को ऐसे रख कर, और ऐसे आपको बैठना है, आखे बन करनी है और थोड़ी देर तक बिल्कुल रिलाक्स हो जाना है, ये एक meditation pose भी कहा जाता है, इससे आपके घुटनों का दर्द भी दूर होगा, और साथ ही आप meditate कर पाएंगे, आप positive सोच पाएंगे, तो कुछ देर वीरासना में बैठते हैं, और आप खुद महसूस करेंगे कि आपको बहुत जादा better feel हो रहा है, लेकिन इस वक्त आपको बिल्कुल positive सोचना है, और जाज स्यादा कोशिश कीजेगा कि कुछ सोचना ही नहीं है, कुछ negative thoughts हमारे मन में नहीं लाने है, धीरे धीरे आपको breathe in, breathe out करना है, अब सेम इसी को अपने left side से करना है, यानि आपका ये पैर ऐसे होना चाहिए और इस पैर को मोड कर ऐसे बैठना है, आपको relax होकर, अब left hand को यहाँ पर रखकर, चिन के उपर आपका ये हाथ होना चाहिए और relax हो जाए बिलकुल, इसको thinking pose भी कहा जाता है, कि हम कुछ सोच में हैं, और इस वक्त हम meditate कर रहे हैं, अच्छ हम हैसूस कर रहे हैं, और आपने feel क्या होगा, जब आपने right side से क्या होगा, आपके दोनों घुटने में खिचाफ पढ़ा होगा, इससे घुटनों का दर्द बहुत अच्छे से दूर होता है, और इसके साथ-साथ आप अपनी 27 पर भी असर पढ़ने वाला है, तो अब left side से हम इस pose को करते हैं और थोड़ी दे इस pose में बैठते हैं, वी रास्तना करते हैं आपको यह जरूर ध्यान रखना है कि जब आप वी रास्तना कर रहे हैं, तो आपके जो कमर है वो बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए, बोडी एक alignment में होनी चाहिए, आपको जुख कर नहीं बैठना, सीधा बैठना है, सीधे आपको गुटने रखने हैं, एक गुटने को आ रखना है, ताकि आप रिलाक्स होकर बैठ पाएं, आपके किसी भी बॉडी पाट पर कोई खिचाव, कोई दवाब नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसे बैठींगे, अपने हिप्स को इसके उपर रखेंगे, तो आपके जो यह पैर के तलवे हैं, इस पर दव आपकी सोच कितनी जादा डेवलप होगी, तिंकिंग पोस क्यों कहा जाता है, इसको और हीरो पोस क्यों कहा जाता है, क्योंकि हम एक हीरो की तरह, एक अच्छा-च्छे विचार अपने दिमाग मिला रहे हैं, तो यह पोस काफी जादा अच्छी है आपके घुटनों के दर् तो